नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Reliability के बारे में। जो हम रिसर्च करते हैं, research methodology में जो हम Reliability हम बोलते हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि Reliability होता क्या है और इसका कितने टाइप्स का Reliability होता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है जो NTA, UGC, NET and JRF के लिए और PhD entrance के लिए। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। देखिए Reliability, पहले हम इसका डेफिनेशन देखेंगे। Reliability का मतलब क्या होता है? Reliability का मतलब होता है विश्वसनीयता। जो हम चीज़ करेंगे रिसर्च के लिए, ये विश्वसनीयता बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। सिर्फ यहाँ नहीं, लाइफ में भी आप एक एग्जाम्पल एक लीजिए लाइफ से भी, जब जिसके साथ हम रहेंगे, जिसके साथ हम उठेंगे बैठेंगे, जिसके साथ हम ज़िंदगी गुजारेंगे, सारे के सारे लोग भरोसामंद होना चाहिए, नहीं तो हमारा लाइफ ठीक ठाक नहीं चलेगा, गड़बड़ हो सकता है बहुत सारा। ठीक इसी के प्रकार जब हम कुछ रिसर्च करते हैं, रिसर्च में विश्वसनीयता होना बहुत ज़रूरी है। वो रिसर्च टूल्स हो सकता है, research methodology हो सकता है, हमारा रिसर्च हो सकता है, हम खुद हो सकते हैं। जो भी हमारा रिसर्च के मीन्स इर्द गिर्द जो भी चीज़ आएगा वो सारे के सारे भरोसामंद होना चाहिए, तभी हमारा एक जो रिसर्च होगा वो परफेक्ट रिसर्च हो सकता है। हाँ कि नहीं? नहीं तो एक अच्छा रिसर्च हम इसको नहीं बोलेंगे। ठीक है, तो इसका डेफिनेशन देखिए। Reliability refers to the how consistently a method measures something. जो भी हम मेथड यूज करते हैं कुछ चीज़ का रिसर्च करने के लिए, वो कंसिस्टेंट कितना है, हमें कितने बार वो सही रिजल्ट दे रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हम कंसिस्टेंसी के एक डेफिनेशन देख लेते हैं। देखिए, यह है कंसिस्टेंसी का डेफिनेशन। डेफिनेशन क्या है? The quality of always having the same standard, opinion and behaviour. ये क्वालिटी है actually, having the same standard, opinion and behaviour. हम कभी भी इसको यूज करें, उसका बिहेवियर सेम होना चाहिए। हमारा जो बेस्ट फ्रेंड, हम कभी भी उसको बुलाएं हेल्प के लिए, वो आएगा, वो जरूर हेल्प ही करेगा, हाँ कि नहीं? कभी हमें धोखा नहीं देगा। उसका बिहेवियर सेम है, उसका ओपिनियन सेम है। कभी भी हम कुछ पूछेंगे तो उसका ओपिनियन अच्छा ओपिनियन होगा, तो हम इसके ऊपर रिलाई कर सकते हैं। हम कभी कभी बोलते हैं ना, ये चीज़ रिलायबल नहीं है, इसका मतलब हम इसके ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। नहीं, जब एग्जाम्पल लीजिए किसी भी चाइना प्रोडक्ट का, हाँ कि नहीं, एक मोबाइल का ले लीजिए, एप्पल मोबाइल आपको पता है, आईफोन, वो हमें भरोसा दे सकता है, मगर चाइना का गारंटी नहीं है। वो हमें लगेगा सस्ता, 10,000 रुपया में हम खरीद लेंगे, मगर गारंटी नहीं है हमें ठीक टाइम पे वो हेल्प करेगा कि नहीं। मगर एप्पल 1 लाख रुपया लेता है, भरोसा आप कर सकते हो उसके ऊपर, सिक्योरिटी का भरोसा और का सारे के सारे चीज़ का आप भरोसा कर सकते हो, इसलिए तो इसका दाम इतना ज़्यादा है, हाँ कि नहीं? हमारा भरोसा होना चाहिए, जो भी हम कर रहे हैं उसका उसके ऊपर हमारा भरोसा रहना चाहिए, और उसका रिजल्ट भी कंसिस्टेंसी के साथ देना चाहिए, कंस्टेंट रिजल्ट देना चाहिए, हाँ कि नहीं? तो वही चीज़ वो बोल रहा है, जो भी हम मेथड यूज करेंगे उसका रिजल्ट वो कंसिस्टेंसी होना चाहिए, उसका बिहेवियर, उसका एटीट्यूड, उसका परफॉर्मेंस हर वक्त सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज कुछ रिजल्ट देगा कल कुछ अलग दे देगा।
हाँ कि नहीं? ऐसा नहीं होना चाहिए। If the same result can be consistently achieved by the using the same method under the same circumstances, the measurement is considered reliable. हम जब भी उसको यूज करेंगे कुछ भी रिसर्च करने के लिए, उसका रिजल्ट सेम आना चाहिए, तभी हम इसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। नहीं तो आज हम भरोसा करेंगे, कल देखेंगे तो फिर से कुछ गड़बड़ हो जाएगा, तो हमारा रिसर्च भी पूरा गड़बड़ हो जाएगा, हाँ कि नहीं? तो हम उसका एक दूसरा डेफिनेशन देख लेते हैं। यहाँ देखिए, reliability is a measure of the stability और कंसिस्टेंसी ऑफ टेस्ट स्कोर। जो भी हम टेस्ट कर रहे हैं उसका तो स्कोर्स निकलेगा ना, और उस स्कोर में स्टेबिलिटी होना चाहिए। मान लो कि हम किसी चीज़ को हम आज देख रहे हैं, आज उसका स्कोर दिखा रहा है 50, कल दिखाएगा उसका 90, फिर से कल दिखाएगा 35, ये ऐसा तो नहीं होगा। कंसिस्टेंस होना चाहिए, स्टेबिलिटी होना चाहिए, हाँ कि नहीं? You can also think it is the ability for the test और the research finding to be repeatable. हम इसको रिपीट भी करेंगे तो उसका रिजल्ट आना चाहिए। जैसे दो एग्जाम्पल ले लीजिए, यहाँ दो एग्जाम्पल मैंने मेंशन किया गया है। जैसे मेडिकल थर्मोमीटर, आज हम उसका टेस्ट करेंगे वो 90 दिखा रहा है, कल 105, जो भी है, यदि अच्छा है तो इसका रिजल्ट वो अच्छा दिखाएगा मेडिकल थर्मोमीटर, हाँ कि नहीं? आज हम इसको टेस्ट करेंगे जो रिजल्ट दिखाएगा, कल भी हम टेस्ट करेंगे वही रिजल्ट दिखाएगा, परसों हम इसको टेस्ट करेंगे वही रिजल्ट दिखाएगा, 10 दिन के बाद टेस्ट करेंगे वही रिजल्ट। इसका मतलब जो थर्मोमीटर है वो भरोसामंद है, ये थर्मोमीटर ठीक से काम कर रहा है, तभी हम इसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। यदि थर्मोमीटर ठीक से काम नहीं करेगा तभी हमारा रिसर्च पूरा गड़बड़ हो जाएगा। तो आप एक सेकंड एग्जाम्पल लीजिए, student performance after watching TV. हम एक रिसर्च करना चाहते हैं, मान लो कि 50 स्टूडेंट के ऊपर, वो टीवी देखने के बाद इसका पढ़ाई में इसका इम्पैक्ट क्या होता है, अच्छा होता है कि बुरा होता है। तो हमने रिसर्च करके देख लिया कि उनका इम्प्रूवमेंट जो है वो बढ़ नहीं रहा है, वो कम हो रहा है, नीचे आ रहा है। और कोई आया, इसको फिर से रिसर्च किया वही 50 स्टूडेंट के ऊपर, वो देखा नहीं ये सही है, जो भी टीवी देखता है ज़्यादा उसका परफॉर्मेंस नीचे जाता है। इसका मतलब हमने जो रिसर्च किया है वो सही है, इसमें स्टेबिलिटी है। और कोई भी आएगा रिसर्च करेगा, उसको भी वो भी रिसर्च करके देखेगा कि नहीं जो भी टीवी देखता है उसका परफॉर्मेंस नीचे जाता है, हाँ कि नहीं? यही है Reliability, यही है भरोसामंद होना चाहिए जो भी हमारा मेथड्स है। तो ये क्या, तो अभी हम देखते हैं इसका जो कितने टाइप का Reliability होता है। ऐसे यहाँ पर देख सकते हो, test retest, inter rater, parallel forms, then internal consistency. पहले देखेंगे टेस्ट रिटेस्ट। टेस्ट रिटेस्ट क्या बोलता है? The same test over the time. यदि हम सेम टेस्ट करेंगे और उसका रिजल्ट सेम आएगा, इसका मतलब है टेस्ट रिटेस्ट Reliability हो गया।
टेस्ट करेंगे उसको फिर से दोबारा टेस्ट करेंगे, मतलब रिटेस्ट हो गया। टेस्ट एंड रिटेस्ट, हम एक बार रिटेस्ट करेंगे, दो बार करेंगे, पांच बार करेंगे, उसका परफॉर्मेंस सेम आना चाहिए। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दिया था हमारे जो थर्मोमीटर का, हाँ कि नहीं, थर्मोमीटर में आज हम टेस्ट करेंगे, कल भी टेस्ट करेंगे, 50 दिन के बाद टेस्ट करेंगे, 100 दिन के बाद टेस्ट करेंगे, उसका परफॉर्मेंस वो सही दिखाएगा अपने हिसाब से। यदि ये ठीक दिखा रहा है तब यहाँ ये रिलायबल है। हम आज टेस्ट कर लिए, उसको रीटेस्ट करेंगे, फिर से देखेंगे सेम रिजल्ट, फिर से उसको 50 दिन के बाद रीटेस्ट करेंगे, रिजल्ट सेम, फिर से उसको 100 दिन के बाद हम उसको टेस्ट करेंगे, रिजल्ट सेम दिखा रहा है, मतलब ऐसे ठीक है। मीन्स टाइम के इंटरवल में जो हम टेस्ट करते हैं उसका रिजल्ट यदि सेम आता है तो हम उसको बोलेंगे test retest reliability. Then inter rater reliability. Inter rater, rater कौन होता है? जो रेट करता है, जो रिसर्च करता है। मान लो कि मेरा नाम है सूर्या, मैं मान लो कि मैं सूर्या, मैं आज एक टेस्ट करता हूँ किसी भी चीज़ पर, ठीक है, मुझे जो रिजल्ट मिला है, ठीक है, मुझे जो रिजल्ट मिला है वही सेम चीज़ को और एक मान लो कि एक राम वो आकर टेस्ट करेगा और उसको भी यदि सही सेम रिजल्ट मिलता है तब हम बोलेंगे इसको इंटर रेटर Reliability. यहाँ देखिए, the same test conducted by different people. हम पीपल यहाँ डिफरेंट डिफरेंट है। आज मैं टेस्ट कर रहा हूँ, सूर्या टेस्ट कर रहा है, कल राम टेस्ट कर रहा है और कल और कोई मधु आकर टेस्ट करेगा, रिजल्ट उसको सेम मिलेगा, तभी हम उसको बोलेंगे नहीं ये इसका जो टेस्ट कर रहे हैं हम इसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। नहीं तो हम मान लो कि हम दोनों का टेस्ट सेम आ गया, उसका टेस्ट सेम नहीं आया, तो हम इसी के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। तो इसको बोलते हैं इंटर रेटर। रेटर जो टेस्ट रेट करता है उसको बोलते हैं रेटर। इंटर रेटर हमारे दोनों के बीच में, the same test conducted by the different people, ठीक है। Then parallel forms. Parallel forms में क्या होता है कि हम मान लो कि एक रिसर्च करना चाहते हैं एक 50 स्टूडेंट के ऊपर, इनका आईक्यू के बारे में। हम एक टेस्ट, फर्स्ट टेस्ट कंडक्ट किया, उसका नाम है ए। उसमें जो रिजल्ट आया, ठीक है, उसमें जो रिजल्ट आया उसको क्या करेंगे, फिर से कुछ दिन के बाद फिर से एक टेस्ट करवाएंगे, उसका नाम है बी, उसमें कुछ रिजल्ट आएगा, फिर से एक टेस्ट करवाएंगे सी, उसमें कुछ रिजल्ट आएगा। देखेंगे ये सारे के सारे जो रिजल्ट जो आ रहा है, ये सारे के सारे रिजल्ट सेम है कि नहीं। यदि सेम है तो मतलब हमारा रिसर्च ठीक चल रहा है, यदि रिजल्ट सेम नहीं है तभी हमारा रिसर्च में कहीं गड़बड़ है। पैरेलल फॉर्म्स, वही सेम सेम चीज़ को हम बहुत वेराइटी वेराइटी एंगल से हम रिसर्च मीन्स टेस्ट कर रहे हैं। टेस्ट ए में कर रहे हैं, टेस्ट बी कर रहे हैं, टेस्ट सी कर रहे हैं, मगर रिजल्ट सारे के सारे सेम। आप यहाँ डेफिनेशन देख सकते हो, different variations of a test which are design to be equivalent. Different different हम टेस्ट करते हैं, test A, test B, test C, मगर रिजल्ट हमारे सेम आ रहा है। इसको बोलते हैं पैरेलल पंप, पैरेलल ही चल रहा है, ठीक है। पैरेलल मतलब सेम, ऐसे ही उसका रिजल्ट सारे के सारे ऐसे ही सेम आ रहा है, पैरेलल, गड़बड़ नहीं है, ठीक है। Then internal consistency. Internal consistency क्या है? इंटरनल कंसिस्टेंसी है जब हम रिसर्च करते हैं, रिसर्च के लिए बहुत सारे चीज़ें हम यूज करते हैं। कभी कभी हम डिवाइस यूज करते हैं, कभी कभी हम मेथड यूज करते हैं, जो भी हम यूज करते हैं रिसर्च के लिए वो सारे के सारे चीज़ भरोसामंद है कि नहीं। कभी कभी हम बोलते हैं कि ये रिसर्च में गड़बड़ है, मगर एक्चुअली गड़बड़ होगा कि जो चीज़ लेकर हम रिसर्च कर रहे हैं उसी चीज़ में गड़बड़ हो सकता है, हाँ कि नहीं। जो मेथड हम यूज कर रहे हैं या जो डिवाइस हम यूज कर रहे हैं उसमें गड़बड़ हो सकता है, जिसके कारण इसका जो रिजल्ट है, रिजल्ट में गड़बड़ी आ रहा है, रिजल्ट ठीक से नहीं दिखा रहा है। तो इसलिए डिवाइस जो भी हम यूज करें, जो मेथड हम यूज कर रहे हैं, जो सैंपल हम यूज कर रहे हैं, वो सही होना चाहिए। तो इसलिए इसको बोलते हैं इंटरनल कंसिस्टेंसी। ये तो बाहर का चीज़ नहीं है ना, ये तो इंटरनल चीज़ है। जब हम रिसर्च कर रहे हैं, हम कुछ अपने से जो चीज़ यूज कर रहे हैं वो तो बाहर का चीज़ नहीं है, वो तो इंटरनल है, हमारा ही चीज़ है, उसमें कंसिस्टेंसी होना चाहिए। The individual items of a test, हाँ कि नहीं, जो आइटम हम यूज कर रहे हैं एक टेस्ट के लिए वो ठीक होना चाहिए, तभी हम उसको बोलेंगे इंटरनल कंसिस्टेंसी is good, हाँ कि नहीं। तो ये हो गया चार प्रकार का test, test, inter rater, parallel and internal consistency. तो इसको आप याद रखिए। नेक्स्ट मिलेंगे फिर से एक नया चैप्टर के साथ। Thank you, all the best.